हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो आपने मेरे question answer Q and A video को इतना ज़्यादा पसंद किया और इतना ज़्यादा उसे लाइक किया, तो मैं सेकेंड पार्ट इसका लेके आ गई हूँ कि आप लोग के जो भी क्वेश्चन है उनके आंसर करती हूँ, ठीक है। तो फर्स्ट क्वेश्चन है तेज मनी यादव का कि P Y Q before ten years. अगर आप टेन इयर्स के भी पी वाई क्यू कर लेते हैं, ये भी अपने आप में बहुत बड़ी बात है, चाहे फिर मेंस हो या फिर प्री एग्ज़ाम हो, क्योंकि आप जानते हैं कि पैटर्न बदलता रहता है, ठीक है। एक बार जैसा पेपर आ गया, नेक्स्ट टाइम उसमें थोड़ा सा चेंज हो जाता है क्वेश्चन पूछने के पैटर्न में, या फिर क्वेश्चन का आ, मतलब सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग अलग तरीके से क्वेश्चन पूछता है। तो आप टेन इयर्स के ही कीजिए और अभी जैसा पेपर आ रहा है ना उसको मेन फोकस करिए और सब्जेक्ट को अपने सिलेबस में जो लिखा है उसको बार बार रिवीजन करिए। बहुत दस साल से भी पीछे जाने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप ला मतलब अभी से लेकर पाँच साल तक के भी क्वेश्चन पेपर कर लेंगे ना तो भी इनफ है। अगर आप आपने टेन इयर्स तक के कर लिया ये तो बहुत ही बड़ी बात है। इतना करिए पहले, और दस साल से पीछे के क्वेश्चन की आपको कोई भी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। शिवानी इवनिंग का है कि आ, उनको कंफ्यूजन हो रहा है कि कोचिंग कौन सी करें, तो आकार अच्छी है, आकार कर सकते हो आप, ठीक है। आकार और mgics में कंफ्यूजन हो रहा है तो दोनों अच्छी हैं, आप दोनों में जाके देखिए किस बात करके और कहाँ आपको कंफर्ट लग रहा है। दोनों कोचिंग्स में दो दो दिन क्लास लेके डेमो लेके देखिए, जहाँ के टीचर्स से आपको समझ में आए वहाँ करिए। और अभी हाल ही में ये मैं कोई प्रमोशन नहीं कर रही क्योंकि मेरा तो कुछ है ही नहीं किसी भी कोचिंग से, लेकिन अभी भी जितने भी toppers के मैंने लिए हैं वो कहीं ना कहीं आकार से कनेक्टेड है, ठीक है। इसके बाद विजय मवाई का है कि हिंदी मीडियम में आ, कौन सी कोचिंग करें, आकार या mgics, तो आपके लिए भी सेम यही आ, आंसर है कि आप जाके देखिए डेमो लेके, आकार और mgics दोनों अच्छी हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, पायलट पेन यूज़ कर सकते हैं कि नहीं? तो वैसे तो है ऑफिशियली कि ब्लैक या ब्लू बॉल पेन का यूज़ करना है, लेकिन इंग्लिश मीडियम में ज़्यादातर पायलट पेन यूज़ करते हैं। और लास्ट के जो toppers है, जैसे कि हर्षल सर है, टॉपर रह चुके हैं जो 2000 I think 18 के, तो उन्होंने पायलट पेन यूज़ किया था। तो आप ऐसा कुछ भी जो ऑफिशियल उसमें नहीं लिखा है MPPSC में गाइडलाइन में, तो आप अपने रिस्क पे कर सकते हैं, ठीक है।
क्योंकि हो सकता है तब कुछ नहीं हुआ, कब क्या अचानक से चेंज आ जाए कुछ कहा नहीं जा सकता है, कब कितनी स्ट्रिक्टनेस बढ़ जाए। तो हाँ, बॉल पेन ही यूज़ करना है और बाकी आपकी मर्जी है। अरविंद गौतम का है कि आ, क्या मेंस के लिए निर्माण के नोट्स सफिशिएंट है? बहुत ज़्यादा सफिशिएंट है, ठीक है। कोई कोई निर्माण के नोट्स जैसे कि कुछ कुछ टॉपिक के या सब्जेक्ट के ही पढ़ता है, सारे सब्जेक्ट ना पढ़ने की वजह है निर्माण से, क्योंकि निर्माण में बहुत ज़्यादा, बहुत जितना हमें नीड नहीं है उतना ज़्यादा, उससे भी ज़्यादा है हर बुकलेट में, बहुत ज़्यादा ज़्यादा, ठीक है। एक एक यूनिट को एक एक सब्जेक्ट के बराबर दिया है, ठीक है। और आपको भी पता है एक यूनिट तीस नंबर की आनी है, तो इसमें तो अगर आपने निर्माण पूरा कर लिया ना तो आपने बहुत ज़्यादा कर लिया है, उससे ज़्यादा तो आपको कुछ करने की नीड नहीं है, बहुत ज़्यादा है अपने आप में, एकदम सफिशिएंट है। नेक्स्ट है दो हज़ार बाईस की स्ट्रैटेजी मेंस की आ, पूरी स्ट्रैटेजी की कैसे करें कि एक ही बार में निकल जाए, ठीक है। तो इसके लिए मैं फुल वीडियो लेके आऊँगी और मेन यही है कि अपने नोट्स, जो खुद के नोट्स है आपने डिसाइड कर लिए हैं, फिर किसी की बातों में नहीं आना है, अपने नोट्स पढ़ना है और टेस्ट सीरीज देनी है और ज़्यादा से ज़्यादा आंसर राइटिंग प्रैक्टिस करनी है। ये शॉर्ट में बता दिया। नेक्स्ट है आ, ये क्वेश्चन है MPPSC में करंट अफेयर्स कहाँ से पढ़ें। देखो MPPSC में करंट अफेयर्स के लिए आपको डेली एक न्यूज़पेपर पढ़ना है, हिंदी न्यूज़पेपर, और ठीक है, और उसके साथ लास्ट में जब पेपर आने वाला है या दो महीने बाद पेपर है तब एक कंपाइलेशन आ जाता है स्पीडी का, ईयरली वाला, और एक ईयरली वाली स्पीडी ले लेनी है और अभी बस डेली न्यूज़पेपर पढ़ना है एक हिंदी का, कोई भी दैनिक भास्कर है या जनसत्ता है या दैनिक जागरण है, जो भी। नेक्स्ट है द एमपी एग्ज़ाम, इन्होंने बोला है कि मरावी सरनेम एसटी होते हैं तभी सर का हुआ है, ऐसा कुछ नहीं है, सर बहुत ज़्यादा टैलेंटेड है। और मैंने मैं इंटरव्यू लेते टाइम ये जिक्र करना भूल गई कि दीपक सिंह मरावी सर को इंटरव्यू में 150 मार्क्स मिले हैं और कोई जब डिज़र्व करता है जो उसी को इतने मार्क्स मिलते हैं, और जो इंटरव्यू बोर्ड में बैठे हैं बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस है, उनको अच्छे से पता है कि उन्हें किन्हें मार्क्स देना है, कौन डिज़र्व कर रहा है कौन नहीं। तो सर तो बिल्कुल बहुत ही ज़्यादा डिज़र्विंग है, तो कोई भी नहीं होता किसी के ऊपर उंगली उठाने वाला। रही बात कैटेगरी, और उनको 150 मार्क्स मिले हैं, तो ये बताता है कि वो डिज़र्विंग कैंडिडेट है, ठीक है। तो हम किसी को जज नहीं करना चाहिए वैसे।
आशीष पराडकर सर ने कौन सी कोचिंग की है? तो दीपक सिंह मरावी सर ने आकार से कोचिंग की है, ठीक है। हिमांशी बरोल भैया Barole, complete book list MPPSC, इसका भी मैं जल्दी वीडियो लाऊँगी। वैसे प्रीवियस मैंने ये वीडियो बहुत पहले बना चुकी हूँ मेंस की बुक लिस्ट का और प्री की बुक लिस्ट का, लेकिन एक बार फिर से बना दूँगी, ठीक है। कुमकुम जैन ने कहा कि आकार के जो नोट्स हैं वो इंग्लिश मीडियम में अवेलेबल है या नहीं, तो आकार कोचिंग हिंदी मीडियम है और उसके नोट्स भी हिंदी मीडियम में आते हैं, इंग्लिश मीडियम में आकार के नोट्स नहीं है। पूजा ने पूछा है कि विक्स के नोट्स अच्छे हैं क्या? तो देखो नोट्स सारे अच्छे हैं, आपको भी पता है। तो मेन ये है कि आप कोई भी नोट्स लो, बस सिलेबस साथ रखो, क्योंकि विक्स में कुछ कुछ टॉपिक ऐसे गायब से रहते हैं, अचानक से ही उड़े रहते हैं कि उड़ा दिया इसने इस टॉपिक को, ठीक है। तो आप कोई सिर्फ सिलेबस साथ रखो, जिस नोट्स में आपके सारे टॉपिक मिल जाए वही नोट्स अच्छे हैं, ठीक है। तो बस इतने ही क्वेश्चन थे आप लोगों के जिनके मैंने आंसर दे दिए हैं। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा और जो आपकी डिमांड है मेंस की स्ट्रेटजी की और बुक लिस्ट की, तो इसका वीडियो मैं बहुत जल्दी लाऊंगी। और आप लोग मोटिवेटेड रहिए और अच्छे से तैयारी करिए, लगे रहिए और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय। और हाँ, बहुत ज़्यादा सपोर्ट दिखाओ यार, बहुत ज़्यादा, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करो। आप लोग देख लेते हो पर लाइक नहीं करते, और मेरी भी आदत में अभी तक मैं, मुझे आदत ही नहीं पड़ी यार बोलने की कि लाइक करो, सब्सक्राइब करो, बट यार अब मैं बोलूँगी मैं भूल जाती हूँ ना। अभी इसमें मुझे याद आया है कि मुझे बोलना है, हाँ तो लाइक करके जाना, ठीक है, और शेयर करना ज़्यादा से ज़्यादा, और अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि हैप्पीनेस होती है यार कि आप जब कोई बात कर रहे हो और उसमें आपको कोई ग्रोथ दिखाई दे रही है तो आपको अच्छा लगता है, नहीं तो फिर थोड़ा सा डीमोटिवेशन होता है, ठीक है। तो और आप लोग वैसे मुझे बहुत ज़्यादा सपोर्ट करते हो, बोलने की बात नहीं है, लेकिन फिर भी ठीक है। तब तक के लिए बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।